ये खबर सोशल मीडिया पे वायरल है कि Ravish Kumar Rajyasabha जाने वाले हैं। अब लोगों के अंदर उत्सुकता जागती है कि रवीश कुमार आखिर किस पार्टी से जाने वाले हैं, कांग्रेस, बीएसपी, आरजेडी, किससे या भाजपा से, मतलब ये भी चर्चा चली थी। तो रवीश कुमार आरजेडी की टिकट से राज्यसभा जाने वाले हैं। बहुत बहुत बधाइयां कहने से पहले दोस्तों जानकारी के लिए बता दूं, ये खबर झूठी है, अफवाह है और विशुद्ध गलत है। ये कुछ स्क्रीनशॉट देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि क्या कहा जा रहा था। और रवीश कुमार ने इस बात को बिल्कुल कह दिया है कि ये बात 100% झूठी है। रवीश कुमार कहीं नहीं जा रहे हैं, वो अपनी पत्रकारिता करेंगे और अपना लगातार वीडियो के माध्यम से जनता के बीच में अपना इंफॉर्मेशन देते रहेंगे, सजग करते रहेंगे। तो एक और झूठी निकलती है, प्लांटेड खबर थी। रवीश कुमार को लेकर ना बहुत सारी खबरें निकलती, फोटोशॉप चीजें निकलती हैं, वो लोग उसको सच मानते हैं और उसको शेयर करने लगते हैं अपनी एक आइडियोलॉजी के हिसाब से। रवीश कुमार का फोटो लगता है, वक्तव्य और किसी का होता है, स्क्रीनशॉट किसी फलाने पेपर का होता है, वो भी एडिटेड होता है। तो ये सारी चीजें ना रवीश कुमार के बारे में सोशल मीडिया पे चलता रहता है। ये बात फर्जी, विशुद्ध गलत निकलती है, ये बात क्लियर हो गई। दूसरी बात मैं करूंगा, सोशल मीडिया पे the Indian express का ना दो दिन पहले एक चीज, एक स्क्रीनशॉट वायरल होता है कि 2019 में जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या में जमीन का फैसला हिंदू के पक्ष में आ, आने के बाद ना मुख्य मुख्य लोगों ने अयोध्या में जो जमीनें हैं उसके आसपास के एरिया की जमीनें हैं, बड़े बड़े अधिकारियों ने, नेताओं ने और लोगों ने खरीदी हैं। मतलब जब इस खबर को पढ़ा तो दो गुटों में लोग बट गए। यार जमीन खरीदना और बेचना कैसे अपराध हो गया, ये इतना विशेष कैसे हो गया? तो वो जहां पर ना बिजनेस की संभावना होती है, पैसे की संभावना होती है, वहां बाय एंड सेलिंग तो चलती है। ये दो बात निकल के सामने आती है। लेकिन अयोध्या वाले मामले में इतना विशेष अखबार ने क्यों किया, ये प्रश्न चिन्ह बनता है। देखो दोस्तों, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक जेवर जगह है। जब सरकार ने बोला कि यहाँ पर एयरपोर्ट बनेगा तो उसके बाद आपने देखा कि कैसे होड़ मची थी यहाँ पे जमीन खरीदने और बेचने की। हालात इस स्तर तक आ गए थे कि लोगों ने इतनी ज्यादा बाय एंड सेल की कि यहाँ पर जमीन के और फ्लैट्स के रेट बहुत स्काई रॉकेट किए, बहुत ज्यादा बढ़े। अब लेकिन अखबार ने क्या पता लगाने की कोशिश की, ऐसे कौन व्यापारी थे जिन्होंने खरीदा, ऐसे कौन नेता थे जिन्होंने वो जमीन खरीदी बेची, कौन अधिकारी थे। लेकिन ऐसा उस वक्त या फिर अभी तक हमें सुनने और देखने को नहीं मिला है कि जेवर में भाई साहब और ग्रेटर नोएडा नोएडा में से कौन लोग थे जिन्होंने जमीन को खरीदा और बेचा। दो धड़ों में लोग बट जाते हैं। लेकिन अखबार ने अयोध्या में जमीन बिक्री की खोजबीन की तो अखबार के मुताबिक जिस सबसे बड़े और महत्वपूर्ण व्यक्ति ने अयोध्या के आसपास जमीन खरीदी है वो है अरुणाचल प्रदेश के उप उप मुख्यमंत्री के बेटे। राम मंदिर का निर्माण होने की घोषणा हुई तो आसपास जमीनों का जो कथित भारी घोटाला हुआ वह अरुणाचल प्रदेश के उप मुख्यमंत्री के बेटे ने किया। फिर इसके बाद अधिकारियों के नाम सामने आने लगे कि उन्होंने जमीन खरीदी। देखिए यार, ऐसा लगता है इसमें ना कोई जमीन में ना घोटाला है ना कोई अपराध है। खरीद फरोख्त के सिर्फ सिंपल सी एक चीज दिखाई दे रही है मुझे भी। दो धड़ों में सोशल मीडिया इस बात को लेकर बटा हुआ है। लोग तो ये कह रहे हैं कि अखबार है ना किसी खास मकसद से इस खबर को बनाया, क्योंकि विपक्षी दल तो जो समाजवादी पार्टी है वो कह रहा है कि यार देखो घोटाला हुआ है, घोटाला हुआ है, घोटाला हुआ है। पब्लिक कह रही है बाय एंड सेलिंग है यार, और क्या इसके अंदर। ठीक है, अब क्या मकसद है इसका खुलासा तो खैर अभी तो होगा नहीं, और यहां बैठ के मैं आपको बता सकता नहीं, ये आगे पता चलेगा। तीसरी खबर है यूपी को लेकर। देखो, यूपी का जो दलित है वो किसकी तरफ जाएगा? मायावती से ना वोट छिटक रहा है, और जब वोट छिटक रहा है तो किसके पास जा रहा है? समाजवादी पार्टी या कांग्रेस के पास जा रहा है। अब मैं आपको कुछ फैक्ट्स देके बताना चाहता हूं कि कैसे समाजवादी पार्टी और कांग्रेस इस दलित वोट के पीछे पड़ी हुई है। देखिए, ये बात बिल्कुल सही है कि समाजवादी पार्टी, वो बहुजन समाज पार्टी लगातार कमजोर होती जा रही है, दलित वोटों में बिखराव हो रहा है, और जब बिखराव हो रहा है तो दलित वोटों पे दावेदारी और पार्टियों की बहुत ज्यादा तेज हो गई है। लेकिन दलित वोट की जब बात होती है तो उस पर दावेदारी सबसे ज्यादा मायावती की बताई जाती है कि भैया बीएसपी मतलब दलित का वोट और थोक वोट है। लेकिन 2012 के बाद स्थितियां बहुत बदल गई हैं। देखिए, पिछले कई चुनावों में उनका लगातार जो जनाधार है वो कम होता जा रहा है। इस बार लोकसभा चुनाव लड़ी, उनको उत्तर प्रदेश में मात्र 9.39 फीसद ही वोट मिले, और पूरे देश में बसपा का वोट बैंक, पूरे देश में बसपा का ना 2.05 परसेंट ही वोट रह जाता है, और 2019 के चुनाव में यही वोट 3.09 परसेंट था। देखिए, फैक्ट मैं आपको देता हूं कि कैसे मायावती का जनाधार है वो लगातार कम हो रहा है कि पार्टी 2012 में हार कर जब सत्ता से बाहर बाहर होती है, सोचो जब 2012 में जब मायावती सत्ता से बाहर हुई थी, उनको तकरीबन 25 परसेंट से ज्यादा वोट मिले थे, जो आज 12.88 परसेंट है, यानी कि पूरा आधा हो गया। 2014 के लोकसभा चुनाव में मायावती को उत्तर प्रदेश में 20 परसेंट वोट मिले, अब जो वो 20 परसेंट है वो घट के 9.38 रह गए, यानी कि आधे से कम मिल गए। अब मायावती को समझ में आ रहा है कि यार मेरा तो पत्ता कटता जा रहा है, मेरा जो वोटर है वो शिफ्ट होता जा रहा है, लेकिन किसके पास? मायावती ने एक सोल्यूशन निकाला कि मैं ना अपने उत्तराधिकारी को सामने लेके आती हूँ, तो आनंद को सामने लेकर के आई। उनको पता है कि चुनाव दर चुनाव में कमजोर हो रही हूँ, पार्टी बिखराव की ओर है, तो एक मैं नया उमंग और जोशीला व्यक्ति लेके आती हूँ, तो अपना भतीजा आकाश आनंद को उन्होंने राष्ट्रीय समन्वयक बना दिया, उत्तराधिकारी बना दिया। पहले समाजवादी पार्टी वो बीएसपी का जो सदस्यता शुल्क जो होती थी, यानी मेंबरशिप जो फीस होती थी, वो कुछ 200 के आसपास होती थी। बोला कि हमें अधिक लोगों को जोड़ना है, इसको 200 से कम करके 50 पे लेकर के आओ। वही फीस अब 50 हो गई है, सदस्यता 50 रुपए में ले सकते हैं। दूसरी ओर लोकसभा चुनाव के नतीजों से उत्साहित कांग्रेस पार्टी दलित मतदाताओं तक अपनी पहुंच बनाना चाहती है। अब मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, वो बहुत ज्यादा प्रोएक्टिव हैं इस वक्त। कांग्रेस ने समाजवादी पार्टी से तालमेल करके चुनाव लड़ा तो उसको छह सीटें मिल जाती हैं, ब्राह्मण, दलित और मुस्लिम का समीकरण बैठ जाता है। अब ना कांग्रेस यूपी के अंदर ना सदस्यता ले लो भाई साहब, अभियान चल रहा है ताकि इनको अपने कब्जे में किया जा सके। और कांग्रेस का जो खास फोकस है ना वो यही वर्ग है, दलित वर्ग, और इसका प्रयास काफी तेज चल रहा है, मेंबरशिप लो, मेंबरशिप लो इसका। वही समाजवादी पार्टी को ऐसा लगता है कि देखो हमने फैजाबाद की सीट जीत ली, अयोध्या वाली, जिनका नाम अवधेश प्रसाद है, जिनको ट्रॉफी की तरह समाजवादी पार्टी लेके जा रही है कि अब ये हमें जीत ली तो दलित वोट अब हमारा हो गया। वो एक मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि मायावती कभी नहीं आएंगी सत्ता के अंदर, क्यों जुड़े उसके साथ, आप हमारे साथ जुड़िए। तो अखिलेश यादव यहां लगे हुए हैं, और ये बताने की कोशिश की जा रही है कि समाजवादी पार्टी ने जहां आरक्षित है वहां तो दलित उतारे, जहां अनारक्षित हैं वहां भी दलितों को उन्होंने सीटें दी थी, चुनाव लड़िए। फिर अखिलेश यादव कहते हैं कि देखिए सत्ता में वो आनी नहीं, हमारे साथ आप आ जाओ, सत्ता सिर्फ समाजवादी पार्टी को चलानी है। तो समाजवादी पार्टी तरफ दलित आए तो उसका कैंपेन उधर चल रहा है। अब चंद्रशेखर आजाद को लगता है कि भाई ये जो दलित वोट बैंक है उस पर कब्जा मेरा होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने नगीना की सीट जीती है, दलितों का समर्थन उनको मिल रहा है, लोग उनकी बातों को समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, तो अब मेरी तरफ आने चाहिए। बहुत स्मार्टली खेल रहे हैं। उन्होंने मायावती जी को किसी भी तरह से किसी भी प्रकार से ना कोई शब्द बोला ना काउंटर किया। उन्होंने ये बोला कि हम मायावती के बचे हुए कामों को पूरा करेंगे। एक होप दिखाई मायावती के वोटर्स को, आइए वो नेता गलत नहीं है, लेकिन हाँ अब जिम्मेदारी मेरी है, जो वो नहीं कर पाए वो मैं करूंगा, क्योंकि मैं युवा हूं, मेरे पास समय बहुत ज्यादा है। तो अगले कुछ दिनों में आकाश आनंद जो कि मायावती के भतीजे हैं और वहीं चंद्रशेखर आजाद के बीच ना आपको जंग देखने को मिलेगी कि ये तो यार अपनी साइड ही लेके जा रहा है। और वहीं भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, वो तो गैर जाटव वोट को टारगेट करके अपना अभियान चला रही है। सबके अपने अपने गोल बिल्कुल साफ तौर पर निश्चित है, किसको क्या करना है और किसको क्या नहीं करना है। अहम रखता है, अहमियत है दलित वोट की। अब किस पाले में जाते हैं, किसकी सोशल इंजीनियरिंग काफी अच्छी है और किसको क्या समझ में आ रहा है और वो किस पार्टी की ओर जा रहा है, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल मैं बाहर था, मुझे आप तक जानकारी पहुंचानी थी। मैं कोशिश कर रहा हूं कि यूट्यूब पे मैं लगातार डेली आऊं और मेरे वीडियोस लगातार आए। मैं बाहर हूं इस समय काफी दिनों से, लेकिन लगातार वीडियो डालना मेरे लिए एक चैलेंज है, तो वो चैलेंज एक्सेप्टेड, इसलिए कि वो प्रॉपर बैकग्राउंड आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा। ऐसी ही खबरें आपको लगातार मैं देता रहूंगा। जो भी पॉइंट आपको काउंटर करने कमेंट में कीजिए, जिस टॉपिक पे वीडियो चाहिए मुझे आप बता सकते हैं। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार। एक सवाल पूछता हूं जाते जाते कि क्या रवीश कुमार को चुनाव लड़ना चाहिए? एक बात चलो सच हो जाए कि चलो रवीश कुमार अब राज्यसभा पहुंचेंगे तो इससे क्या होगा? कमेंट सेक्शन बताइए।